नमस्कार, ध्वनी की शक्ती, नाद की शक्ती बहुत शांदार होती है और इसका उधारन अगर देखें तो आप जंगल में जीव जंतों की आवाज, छुटी छुटी आवाजें आती हैं, चिडिया की चहचाने की आवाज, नदी के कलकल की आवाज, ये सब आवाज हमें मानस शांती देती है, इसका मतलब है कि हमें कुछ ऐसा तो है, जो बाहर सुनते हैं और अंदर हमारे माइंड में, और बहुत अच्छा फील कराता है, और हमारा शरीर जो है, उसी के अनुरूप कारे करता है, ऐसा ही एक नाद है, जो की पूरे ब्रमांड में चलता है, और कहते है कि यथा ब्रमांडे तथा पिंडे अगर छोटा जो पिंड है छोटा पिंड यानि हमारे पास एक लोटा होगा प्रियोग बता रहा हूँ एक लोटा होगा उस लोटे को आप कान पर लगाना खाली लोटा होना चाहिए कान पर लगाएंगे आपको कान में इस प्रकार का नाद सुनेगा अब ये नाद चाहे भारत में सुन लीजिए चाहे अमेरिका में सुन लीजिए ये नाद तो आपको उस लोटे में मिलेगा क्योंकि ये ब्रमांड का नाद है और ये लोटा जो है ये छोटा ब्रमांड है हमारे हाथ में ये शरीर भी ब्रमांड है इसमें भी ब्रमांड में जो चीजें वो यहां पर भी है तो एक फ्रिक्वेंसी होती है एक फ्रिक्वेंसी से दूसरी फ्रिक्वेंसी को जब मिल जाती है जैसे वाइरलेस में होता है तो एक दूसरी की आवाज का आदान परदान होता है इसी ब्रह्मांड की उस नाद के साथ अगर हमने अपने शरीर का नाद को समंजशे बिठा लिया तो हम अपने आपको बहुत शान्त और बहुत ही तनाव से मुक्त महसूस करेंगे शरीर में तकलीफें क्या हैं कि हमारा डिस्बैलेंस हो रहा है इस पृथवी पर जो चरा अचर की जो चीजे हैं इन से ये जो हमारा डिस्बैलेंस है ये हमें तकलीफ दे रहा है तो आज हम जो जिस विश्य पर बात करेंगे वो है लेट कर हमने पिछली बार बात की थी डीप ब्रीधिंग से कि हम सोईंगे और डीप ब्रीधिंग से पूरी शरीर के हिस्चों को महसूस करेंगे डीप ब्रीधिंग तो रहेगी लेकिन आज हम करेंगे नाद के उपर और ये नाद जो है बहुत महत्वपून है, इस विशय पर हम बहुत बार बात करेंगे और इस नाद का प्रियोग किया जाता है ब्रामरी प्रणयाम में भवरे की आवाज, गुंजन आप देखेंगे कितना अच्छा लगता है वही गुंजन जब हम माइंड में करते हैं, रिशे मुनियों ने देखा भवरा इतना गुंजन क्यों कर रहा है और उसके बाद में देखा कि वो कुमदुनी के फून में बैड़ जाता है, वो बंद हो जाती है, वो मर जाता है मतलब ये उधारन में पीछे भी दे चुका हूँ, ये जब हम देखते हैं, हमारे अंदर देखते हैं, तो वही जो टेंशन फ्री, जिसको अपने जीवन का भी मोह नहीं है, वो जो भमरा है, उसको कोई तनाव ही नहीं, तो हम भी तो इतने तनाव लिए भूम रहे हैं, तो उसको ठीक कर देंगे, तो ओटोमेटिक हमारे शरीर की बहुत सारी चीजे, आदी और व्यादी का सिद्धानत आपको मैंने बताया था, जो माइंड में होगा, वही शरीर पर व्यादी के रूप में आएगा, तो अगर माइंड अच्छा है, तो शरीर सुन्दर, अगर माइ एक से डेड़ फिट की बीच में दूरी रखना, ये जो आज मैं बता रहा हूँ, ये आप एक टाइम कर सकते हैं, जैसे सुबह आपने अगर पूरे योग आसन, प्राणयाम सब कर लिया, तो शाम को इसको कर लीजिए, अगर आप शाम को करना चाहते हैं, तो सुबह इसको क जब आप 15-20 मिनट एक दम खुली हवा, जिसमें बहुत तेज हवा नहीं चलनी चाहिए, शांत वातावरन होना चाहिए, सूर्य जो है वो उगता हुआ सा होना चाहिए, अगर ऐसे समय में आप नहीं उड़ते हैं, तो आप अंदर फिर रूम में आप कर सकते हैं, एक वाता लो में भ्रामरी प्रणयम नहीं करने का होता है, और लो हो जाता है, हाँ जिनका वीपी हाई है, उनके लिए ये प्रणयम ठीक है, सामनने तोर पर और सभी कर सकते हैं, इसमें कोई ज्यादा मना ही नहीं है, सीधे लेट गए, ये शवासन की मुद्रा है, इसमें सीधे चित लेटना होता है हाथ जमीन पर हतेली आस्मान की ओर अब हमें करना क्या है देखें डीप ब्रिधिंग में हमने लंबा स्वास लिया अब इस स्वास से नाद करना है आप मेरे साथ करेंगे सारी चीजे समझ जाएंगे ये क्या था हमने डीप ब्रिधिंग किया लंबा स्वास लिया और भंवरे की आवाज करते हुए नाख से स्वास को बाहर निकाला आवाज करते हुए ये मुख्यबात है ये जो नाद है ये एक सेंटर पार्ट से निकलता है नासिका के उपरी भाग से और हमारे मस्तक के मद्य भाग से ये जब वाइब्रेशन पैदा होती है यही वाइब्रेशन मैंने आपको बताया था लोटे में होती है लोटा हम कान पे लगाते हैं यही वाइब्रेशन महसूस होती है हम उस vibration से इसको match करेंगे और body जो है वो हमारी चित रहेगी, सीधी रहेगी इसमें किसी प्रकार का कोई moment हमें body का नहीं करना है बस ये नाद आपने शुरू किया अब बात कहां से शुरू होती है आप इस नाद को जब पांच बार बोलेंगे तो उसके बाद में आपको एक vibration यहां पर महसूस होनी शुरू हो जाएगी अब आपको concentrate करना है देखिए concentration ऐसे नहीं हो पाएगा क्योंकि आपको बाहर की आवाजे आ रही है तो आप क्या करना है कान को बंद करना ऐसे लेटे-लेटे हाथ जो है ऐसे रख लीजिए एकदम आराम की मुद्रा है किसी प्रकार की कोई tension नहीं होनी चाहिए कमर के नीचे पैरों के नीचे किसी प्रकार की कान का जो ये उबरा हुआ इससा है कान के आगे जो ये हड़ी थोड़ी सी होती है मसल्स होती है इनको ऐसे दबाना इस तरीके से स्वास भरा अगर अंगूली में जैसे ऐसे कईयों को ऐसे प्रोब्लम हो सकती है तो अंगूठा जो है इसका उप्यों करें कैसे देखो इस तरीके से और हाथ जो है वो जमीन पर ऐसे टिक जाएगा तो आपको एकदम इस्तिर फील हो जाएगा फिर ये अंगूठा कान के इसे उप्रेवेश से को ऐसे दबाना है ऐसे दोनों कान को जब आप तीन बार करेंगे उसके बाद में आपको वाइब्रेशन सिर में महसूस होगा और जब चोथी पांच वी बार करेंगे तो आपको वाइब्रेशन नीचे पैरों में जाता हुआ महसूस होगा यह वाइब्रेशन जब शरीर के उपरी भाग से ओते हुए पैरों के अंगूठे तक पहुंच जाए तब आपको उसको कंसंट्रेट करते हुए उपर आना है कैसे करेंगे देखिए एक वाइब्रेशन जब हम करेंगे एक एक रिपीटिशन करेंगे तो हमें सेर के अंदर दूसरा रिपीटिशन करेंगे तो गले से और चेस्ट के उपर तीसरा रिपीटिशन करेंगे तो चेस्ट से नाभी के उपर चोथा करेंगे तो नाभी से घुटने तक और पांचवा करेंगे तो घुटने से पैरों के टकने तक और छटा करेंगे तो पैरों के तलवे तक ये इस प्रकार आप एक-एक स्टेप बना सकते हैं और छोटी भी कर सकते हैं ये मैंने शुरू-शुरू में बताया है फिर उसके बाद में आपकी प्रेक्टिस बढ़ती जाएगी आप जो है शरीर के छोटे-छोटे हिस्से कर लीजिए कि हाँ अब यहाँ आगया अब यहाँ अब यहाँ ऐसे करते-करते नीचे जाना है एक-एक नाद के साथ जैसे अब मेरा सिर तो होई गया गले से और मैं यहाँ चेश्ट तक इसको महसूस कर रहा हूँ कैसे अब चेश्ट से नाभी तक अब नाभी से घुटने तक गुटने से टकने तक टकने से नीचे पैरोगे तलवों में अब तलवों से उपर आ जाईए टकने से घुटने तक गुटने से और नाभी तक नाभी से चेश्ट तक सीने तक सीने से गले तक और पुने मस्तक के भाग वे हातों को आपस में रभ करेंगे आँखों के उपर लगाना ये शुरू शुरू में हो सकता है दो से तीन दिन चार दिन आपसे ये पूरी तरीके से समझ में ना आए लेकिन नाद ही करना है सीधा लेटना है ये दोनों ही बहुत आसान काम है कान को बंद करना ये भी आसान काम है डिवाइडिशन मैंने आपको बता दिया मैंने मेरे ही साब से एक शुरूआ डिवाइड किया है उसके बाद में आप इसके छोटे पार्ट कर सकते हैं, कि यहां से यहां तक, यहां से chest को half कर लिया, chest से जो है, इसके ribs के नीचे, इसको आप एक हिस्से को 2 vibration भी दे सकते हैं. ऐसा करते-करते 5-6 दिनों में, 10 दिनों में आपको एक feeling होनी मुष्णूरू हो जाएगी, क्यों करना है इसलिए करना है कि धर्ती का गूर्टवाकर्षन हमारी पूरी के उपर या ऐसे लेटे हुए है हम सीधे खड़े रहते हैं तो हमारी वेंस ऐसे उपर वलड सीर की तरफ पहंकती हैं और सीर से पैरों की तरफ पहंकती है अब जब सीधी लेट गए, तो ये दोनों का प्रेशर बराबर हो गया, पैरों की तरब भी उसी प्रेशर से जा रहा है, और यहां भी उसी प्रेशर से जा रहा है, तो शरीर को हम तकलीफ नहीं है कहीं भी, तो शरीर को हम महसूस कर सकते हैं, हर इससे को, इसलिए धीला शरीर को उए इसको किया जाता है ये ध्यान की एक छोटी सी प्रक्रिया कोई बहुत बड़ा ध्यान नहीं है लेकिन एक छोटी सी क्रिया है जिसको करके आपको बहुत अच्छा महसूस होगा उन लोगों को, जिनको शरीर में पेन लग रहा है, जिनका BP बहुत बड़ा हुआ है, गुस्सा बहुत आता है जो अंदर से अपने आपको बहुत टूटा हुआ महसूस कर रहे है तनाव जिनको बहुत ज़्यादा है, एंग्जाइटी जिनको रहती है एक दुख का भाव, जो ओर थिंकिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते है उनके लिए ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा लगेगा अगर आप इसको 20 मिनट, 25 मिनट भी देते हैं ये पार्ट मैंने जो डिवाइड किया, उसमें 11 बार ब्राबरी हुआ है उसके बाद में आप इसको 21 बार भी ले जा सकते हैं क्योंकि तल्वे में एक बार होगा, बाकि सारे बोड़ी पार दो दो बार होगे तो तल्वे में एक बार होगया, तो 21 बार होगया, 51 बार होगया, 51 बार तक बहुत होता है एक feel होगा कि हाँ वाकई में मेरे कुछ शरीर में हुआ है तो ये उन लोगों के लिए भी जो कुछ नहीं कर पाते जो योग में कुछ नहीं करते वो इतना भी कर लेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा तो आज का हमारा ये ध्यान का एक पार्ट था जो पिछले वीडियो में मुझे बहुत लोगों ने कहा कि next एक पार्ट और आप बताईएगा तो ये मैंने बताने का प्रियास किया है अब आप इसी प्रकार ये नाद जो है इस ब्रमांड के नाद से अपने शरीर के नाद को एक तरतम में बैठाए उस नाद को आप मैसूस करें और अपने आपको स्वस्त मनाए ऐसी आशा अप्रिक्षा करते हुए मैं डॉक्टर मनोज योगाचारे मेरे साथ ही निव्यांसु के साथ त्रीनेतर टीवी के लिए लेता हुई जाज़त नमस्कार